बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to QuickReview. और QuickReview के अंदर आज जो हमारा टॉपिक है जी वो है जी parts of speech with types in detail. आज हम बात करने लगे हैं जो parts of speech हैं English के अंदर, ठीक है, English ग्रामर के अंदर, इनको हम detail से जो है वो आज डिस्कस करेंगे इस lecture के अंदर। तो इसलिए पहले आप ये सुनते चलें कि ये जो lecture है ये थोड़ा सा लॉन्ग होने लगा है, ठीक है। तो इसलिए आपको एक तो फोकस बना के रखना है सबसे इम्पॉर्टेंट जो है, क्योंकि बिना फोकस के एक लॉन्ग lecture आपके लिए मुश्किल होगा उसको समझना। दूसरा जो है सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि आपने नोट्स बनाने हैं इसके साथ साथ, तो इसलिए एक तो फोकस रखना है, दूसरा नोट्स बनाने हैं ताकि आपको साथ साथ समझ आए कि इसके अंदर क्या क्या हम डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। और थर्ड ये है कि आप इसको किसी ऐसे टाइम पे सुनें जो आपका स्टडी टाइम हो, ताकि आप जो है वो सुकून से जो है इसको फोकस करके समझ सकें, ठीक हो गया जी। तो ये आठ parts of speech हमारे सामने हैं, इनको जो है वो आज हम समझने की कोशिश करेंगे और इनकी जो सब टाइप्स हैं उनको जो है वो जानने की कोशिश करेंगे इस lecture के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि सबसे पहले अगर हम देखें कि parts of speech हमारे पास हैं कितने, ठीक है, कौन-कौन से हैं, तो उसमें सबसे पहले हमारे पास noun है, उसके बाद pronoun है, उसके बाद verb है, उसके बाद adjective है, फिर adverb है, फिर preposition है, conjunction है और interjection है, ठीक है। ये आठ जो हैं हमारे पास parts of speech हैं। तो सबसे पहले अगर बात की जाए noun की, तो बात करते हैं जी noun की, noun and its types की, कि noun क्या है और उसकी टाइप्स कौन-कौन सी हैं। तो सिंपली noun की डेफिनेशन क्या है, a noun is a word, ठीक है, used as the name of a person, place और थिंग। कि noun क्या है, एक ऐसा वर्ड है जो किसी शख्स का हो सकता है, किसी जगह का हो सकता है या किसी चीज़ का हो सकता है, ठीक है। यानी कोई शख्स हो सकता है, अगर कोई शख्स होगा तो लेट सपोज कौन हो सकता है, कोई लड़का हम कह सकते हैं, ठीक है। कोई प्लेस हो सकती है तो कोई शहर हो सकता है। इसी तरह से कोई अगर चीज़ हो सकती है तो जैसे कि कोई किताब, बुक वगैरह हो सकती है, ठीक हो गया। इनमें से यानी कोई भी चीज़ दुनिया की है, आपने आज तक कोई ऐसी चीज़ देखी नहीं होगी जो विदाउट noun हो, तो इसका मतलब दुनिया की हर चीज़ जो है वो noun ही है, वो उसी की डिस्ट्रीब्यूशन है। तो noun जो है वो बेसिकली हमारे अंदर, हमारे पास जो है वो पांच तरह के नाउन्स होते हैं, ठीक है, फाइव टाइप्स हैं नाउन्स की। पहले नंबर पे हमारे पास है कॉमन noun, दूसरे पे है प्रॉपर noun, तीसरे पे है कंक्रीट noun, चौथे पे है एब्स्ट्रैक्ट noun और पांचवें पे है कलेक्टिव noun, ठीक है। अब सबसे पहले अगर बात करते हैं कॉमन noun की, तो कॉमन noun मतलब आम नाम, कोई भी आम नाम जो किसी ख़ास स्पेसिफिक शख्स, चीज़ या जगह को रिप्रेजेंट ना करे। जैसे कि बॉय, कोई भी बॉय, गर्ल, कोई भी गर्ल, सिटी कोई भी, और टेबल जैसे कि टेबल, ठीक है। कोई भी इनमें से कोई ऐसी चीज़ नहीं जो स्पेसिफिक है। तो कॉमन noun जो कॉमन नाउन्स को रिप्रेजेंट करे, जो किसी का भी हो सकता है, ठीक है, किसी का भी हो सकता है।
दूसरे नंबर पे है प्रॉपर noun. तो प्रॉपर का मतलब ही क्या है कि प्रॉपर हो, ख़ास हो, किसी एक के लिए हो, ऐसा नहीं वो हर एक के लिए यूज़ हो। जैसे कि अली, अब अली किसी एक का नाम हो सकता है, सब का नाम अली नहीं हो सकता। आयशा, किसी एक लड़की का नाम आयशा हो सकता है, सब का नहीं हो सकता। किसी एक सिटी का नाम कराची हो सकता है, हर सिटी का नाम कराची नहीं हो सकता, ठीक है, ये प्रॉपर noun हो गया। नंबर थर्ड पे है कंक्रीट noun. इसी को जो है कंक्रीट noun को हम जो है वो मटेरियल noun भी कहते हैं। अब मटेरियल noun या कंक्रीट noun क्या है? जो चीज़ें मटेरियल से बनी हुई होती हैं उनको हम क्या कहते हैं जी, ये मटेरियल या कंक्रीट noun है, जिनके अंदर कोई मटेरियल यूज़ किया जा रहा होता है। जैसे टेबल है तो उसके अंदर क्या यूज़ किया जा रहा है जी, वुड यानी लकड़ी यूज़ की जा रही है। चेयर है तो चेयर अगर वुड की है या आयरन की है तो उसके अंदर क्या है, मटेरियल यूज़ किया जा रहा है। फूड जो हम इवन बना रहे हैं उसके अंदर भी मटीरियल यूज़ हो रहा है, तो भी क्या है, मटेरियल noun है, जो किसी मटेरियल से बना हुआ हो। नंबर फोर पे हमारे पास है एब्स्ट्रैक्ट noun. एब्स्ट्रैक्ट मतलब गायब, ठीक है। अब ये noun तो है लेकिन ये वो noun हैं जो हमें दिखाई नहीं देते, यानी वो चीज़ें जो हैं मौजूद हैं मगर हमें दिखाई नहीं देती, ठीक हो गया। जैसे कि काइंडनेस, मेहरबानी। अब मेहरबानी दिखाई तो नहीं देती लेकिन है तो है, ऐसे ही है, वर्ड है। गुडविल, गुडविल है, जैसे बिजनेस की गुडविल होती है, लोगों की गुडविल होती है, लेकिन होती है, दिखाई नहीं देती। हॉनेस्टी, ईमानदारी, अब कितनी ईमानदारी अब किसी को नहीं पता, है तो है। चाइल्डहुड, बचपना, बचपना क्या है भाई, तुम में बहुत बचपना है, या मेरा चाइल्डहुड, मेरा बचपना, ठीक है, दिखाई तो नहीं देता, ऐसा ही है, लेकिन मौजूद है, तो ये क्या एब्स्ट्रैक्ट नाउन्स हैं। और नंबर फाइव पे कलेक्टिव noun है, जो कि कलेक्टिवली जो है इज्तिमाई तौर पर जो है वो इस्तेमाल होंगे और यानी इकट्ठे इस्तेमाल होंगे, ठीक है। जैसे ज्यूरी, कोर्ट के अंदर जो ज्यूरी होती है वो, आर्मी, जैसे कि आर्मी एक पूरे का पूरा कलेक्टिव noun है, जैसे कि टीम, ठीक हो गया। इनमें से कोई ऐसा noun नहीं जो एक, एक बंदे के लिए इस्तेमाल हो, एक से ज़्यादा के लिए ही यूज़ होगा, यानी कलेक्टिव नाउन्स जो हैं उनको हम क्या कहते हैं, कलेक्टिव नाउन्स हैं। तो सिंपली ये क्या है हमारे पास noun की टाइप्स हैं, ठीक हो गया, जो कि बहुत ही सिंपल है। आगे बढ़ते हैं और इसी के अंदर आगे बात करते हैं प्लूरल्स की, कि प्लूरल्स अगर noun के बनते हैं तो हम जानते हैं कि प्लूरल कैसे बनते हैं। अब रूल्स को डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन प्लूरल्स को यहाँ इसलिए डिस्कस कर रहे हैं कि हमारे पास जो sub categories हैं noun की, उसमें एक है काउंटेबल नाउन्स और दूसरे अनकाउंटेबल नाउन्स। तो हमेशा जो काउंटेबल नाउन्स हैं इनके प्लूरल्स बनेंगे, जो अनकाउंटेबल नाउन्स हैं उनके प्लूरल्स नहीं बन सकते, उनके जमा नहीं बन सकते। जैसे कि काउंटेबल नाउन्स में बुक है तो उसका प्लूरल क्या है, बुक्स। पेन है तो पेन्स, कॉपी है तो कॉपीज़। ये क्या है जी, ये काउंटेबल है, यानी गिने जा सकते हैं, इसलिए इनकी जमा भी बन सकती है। अब जो गिने ही ना जा सकें तो उनको हम प्लूरल कैसे बनाएंगे, जैसे मिल्क, मिल्क की कैसे जमा बनाएंगे, हनी, शहद की कैसे जमा बनाएंगे, शुगर, ये वो हैं जो अनकाउंटेबल हैं तो इसलिए इनका प्लूरल भी नहीं हो सकता, ठीक हो गया। इसी तरह noun के अंदर जेंडर होती है, मैस्कुलिन या फेमिनिन, ठीक है। जैसे अब यहाँ पर अगर बॉय है तो यहाँ पर क्या है जी, गर्ल है, यानी लड़का और लड़की, ठीक हो गया। तो ये हमारे पास यहाँ पे noun है जो कि बहुत ही सिंपल है। आगे बढ़ते हैं सेकंड parts of speech की तरफ। सेकंड पे हमारे पास आता है जी pronoun या पर्सनल pronoun भी इसे कहते हैं, ठीक हो गया। तो pronoun क्या है या पर्सनल pronoun क्या है? A word that is used instead of a noun is called pronoun, यानी कि वो वर्ड, ठीक है, जो कि noun की जगह पे इस्तेमाल हो उसको हम क्या कहते हैं, pronoun है। अब एक ही सेंटेंस के अंदर अगर हम यूज़ करते हैं तो बार बार हम जो नेम है वो तो यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो हम उसके लिए क्या करेंगे, अगर लड़का है तो ही यूज़ कर रहे हैं, लड़की है तो शी, कोई अगर न्यूट्रल चीज़ है तो उसके लिए हम इट यूज़ करते हैं। तो ये जो बार बार हम यूज़ करते हैं तो उसकी जगह, नाम की जगह उसको हम क्या कह रहे हैं कि भाई वो pronoun या पर्सनल pronoun है। जैसे अब पर्सनल pronoun के अंदर क्लासिफिकेशन क्या है, सबसे पहले हमारे पास फर्स्ट पर्सन है, जैसे कि आई, वी, माई, मी, ठीक है, ये सारे के सारे फर्स्ट पर्सन को रिप्रेजेंट करते हैं। सेकंड पर्सन में हमारे पास यू या यूअर्स है, और थर्ड पर्सन में हमारे पास है he, she, it and they, और न्यूट्रल में हमारे पास इट है, ठीक हो गया। अब यानी कि देखिए तीन लोग ही हो सकते हैं जो बात करें, या तो फर्स्ट पर्सन हो सकता है मैं, ऐसा ही है, मैं बात कर रहा हूँ तो मैं बात कर रहा हूँ, ऐसा ही है, मैं फर्स्ट पर्सन हूँ। अब सेकंड पर्सन कौन है, तुम, जिसके साथ बात की जा रही है वो तुम हो, यानी मैं बात कर रहा हूँ तुमसे तो या आपसे। और थर्ड पे क्या है, थर्ड पर्सन जिसके बारे में बात की जा रही है, ठीक है, वो जिसके बारे में बात की जा रही हो वो मौजूद है या नहीं है, तो उसके बारे में बात हो रही है। तो उसका मतलब तीन ही पर्सन हैं हमारे पास। अब यहाँ पे इनकी कुछ जो है वो केसेस हैं हमारे पास, हम जो pronoun है इसके केसेस हैं, तीन तरह के केसेस हमारे पास pronoun के होते हैं। यहाँ पे आपको समझना है सिंगुलर के अंदर और प्लूरल के अंदर ये यूज़ कैसे होंगे। सबसे पहले हमारे पास नॉमिनेटिव केस है, उसके बाद पोजेसिव केस है और उसके बाद एक्यूजेटिव केस है, ठीक हो गया। ये तीनों केसेस जो हैं हमारे पास फर्स्ट पर्सन के अंदर भी हैं, सेकंड पर्सन के अंदर भी हैं और थर्ड पर्सन के अंदर भी हैं, ठीक हो गया। यानी कि तीन तरह के केसेस हैं और इनके अंदर फिर आगे दो तरह की क्लासिफिकेशन है, एक है सिंगुलर और एक है प्लूरल, यानी एक है वाहिद और एक है जमा, इन्हीं तीनों केसेस के अंदर। अब सबसे पहले हम लेते हैं फर्स्ट पर्सन को और इसके अंदर ये तीनों केसेस चेक करते हैं। हमारे पास फर्स्ट पर्सन ये है तो इन फर्स्ट पर्सन को लेते हैं, तो फर्स्ट पर्सन सिंगुलर जो है नॉमिनेटिव केस के अंदर आई है, तो नॉमिनेटिव केस के अंदर प्लूरल क्या है, वी, आई में वी हम। फर्स्ट पर्सन के अंदर पोजेसिव केस में माई या माइन है, मेरा, ठीक है, और प्लूरल के अंदर क्या है, आर या आर्स है। और फर्स्ट पर्सन के अंदर सिंगुलर में एक्यूजेटिव केस के अंदर मी है और प्लूरल के अंदर अस है, ठीक हो गया। तो ये जो है ये सारे का सारा क्या है जी, ये केसेस हैं फर्स्ट पर्सन के, सिंगुलर और प्लूरल। अब बात करते हैं सेकंड पर्सन की कि जो सेकंड पर्सन है उसके सिंगुलर प्लूरल क्या है। तो सबसे पहले ये बात दिमाग में रखें कि सेकंड पर्सन का प्लूरल कोई नहीं, क्योंकि वो सिंगुलर ही सिंगुलर है, यू तुम, ठीक है।
तो वही जो है वो प्लूरल भी यूज़ होगा और सिंगुलर भी यूज़ होगा। तो नॉमिनेटिव केस क्या है, यू, तो प्लूरल भी यू है। पोजेसिव केस क्या है, यूअर या यूअर्स, ठीक हो गया। और एक्यूजेटिव केस क्या है, फिर से यू, तो यू का यू ही है या यूअर्स ही है पोजेसिव। और बात करते हैं थर्ड की कि थर्ड पर्सन जो है उसके केसेस कौन से हैं। तो थर्ड पर्सन में सबसे पहले सिंगुलर में हमारे पास नॉमिनेटिव केस में ही लड़के के लिए और शी लड़की के लिए, और नॉमिनेटिव के अंदर ही इनका जो प्लूरल है वो क्या है, दे यूज़ होगा। इसी तरह पोजेसिव के अंदर हमारे पास जो है सिंगुलर में हिज है या हर है, हिज लड़के के लिए, हर लड़की के लिए, इनका जो पोजेसिव केस प्लूरल है वो देयर या देयर्स, ठीक हो गया। और एक्यूजेटिव केस के अंदर हिम या हर, हिम लड़के के लिए और हर लड़की के लिए, और प्लूरल के अंदर देम है। तो ये हमारे पास क्या है, थर्ड पर्सन के केसेस हैं। तो इस तरह ये हमारे पास pronoun या पर्सनल pronoun है और ये इनके जो केसेस हैं इस तरह से जो है हम अप्लाई करते हैं। और जब जब आगे हम यूज़ करेंगे, ठीक है, तो English ग्रामर के अंदर तो ये इस तरह से यूज़ होंगे, कहीं पे ये सिंगुलर यूज़ होगा, कहीं प्लूरल यूज़ होगा, कहीं पे नॉमिनेटिव केस यूज़ होगा, कहीं पोजेसिव और कहीं एक्यूजेटिव केस यूज़ होगा इनका। आगे बढ़ते हैं, मज़ीद इनकी जो टाइप्स है वो देखते हैं। रिफ्लेक्सिव प्रोनाउंस के बाद हमारे पास होते हैं, ठीक है जी, यानी दो बेसिक इनकी टाइप्स हैं, एक रिफ्लेक्सिव और दूसरा एम्पैथेटिक pronoun. तो रिफ्लेक्सिव क्या है, रिफ्लेक्स करना। रिफ्लेक्स का मतलब ही क्या होता है, अपना इमेज शो करना, अपने को ही देखना। जैसे अब आप देखते हैं मिरर के अंदर ख़ुद को देखते हैं तो हमारी ही रिफ्लेक्शन जो है यानी अक्स जो है हमारा ही दिखाई देता है मिरर के अंदर, क्योंकि अब हम देखें तो हमें दिखाई देंगे, ऐसा तो है नहीं कोई और दिखाई दे। तो उसमें क्या है रिफ्लेक्सिव के अंदर, अब जैसे एग्जांपल के तौर पे आई हर्ट माई सेल्फ, यानी कि मैंने अपने आप को हर्ट किया, अपने आप को तकलीफ़ दी। आई यहाँ पे यूज़ हो रहा है तो आई के लिए यहाँ पे अब देखें केस भी यूज़ हो गया माई सेल्फ, ठीक हो गया। ये हमारे पास यहाँ पे आई आ गया इसका, तो इसका पोजेसिव केस हमने यूज़ कर लिया। पोजेसिव केस यानी मलकियती, हमने क्या क्या कहा जी, आई हर्ट माई सेल्फ, मैंने खुद को हर्ट किया, अपने आप की रिफ्लेक्शन आई। I hurt him, he hurt himself, ठीक है, ही वो जो है उसने खुद को जो है वो हर्ट किया, ये ऑब्जेक्ट के तौर पे यहाँ पे यूज़ हो रहा है, यानी जो ऑब्जेक्ट है वो ऑब्जेक्ट जो अक्स दिखाई दे उसमें ऑब्जेक्ट का वो खुद का ही हो, रिफ्लेक्सिव हो। अच्छा, एम्पैथेटिक pronoun क्या है? एम्पैथेटिक मतलब कि हम किसी चीज़ के ऊपर जोर जब दे रहे हैं, किसी चीज़ को जब स्पेसिफाई कर रहे हैं तो फिर उसके लिए हम एम्फेसाइज कर रहे हैं उसको, ठीक है, empathetic. I will do it myself, मैं इसे करूँगा खुद से, ठीक है। आई का फिर से हमने कहा माई सेल्फ, ऐसा ही है, मैं इसे क्या करूँगा, अपने से करूँगा, खुद से करूँगा। या फिर यहाँ पे देखें you yourself can beat can best elaborate, और तुम अपने आप से जो है इसको बेस्ट एक्सप्लेन कर सकते हो, बता सकते हो, यानी कि यू के साथ क्या लग गया, योर सेल्फ लग गया। तो इसने क्या किया, हमें जोर दे के बताया कि भाई अपने ही बारे में बात हो रही है, तो ये एम्पैथेटिक प्रोनाउंस हैं। तो ये हमारे पास पर्सनल pronoun जो है ये भी यहाँ पे ख़त्म हो गए। आपको यहाँ समझने वाली बात क्या समझनी है, ये जो केसेस हैं ये कैसे यूज़ होंगे ये आपको समझने हैं कि केसेस आपको जो है वो पता हों।
आगे बढ़ते हैं थर्ड की तरफ। Third part, part of speech है हमारे पास जी verb, यानी कि verb हमारे पास आ गया, जो एक्शन है, कोई भी काम जिसको हम कहते हैं। Every action is called verb. Simply इसकी डेफिनेशन क्या है कि कोई भी जो एक्शन है उसको हम क्या कहेंगे जी, वो verb है। जैसे कि वॉक कोई चल रहा है, टॉक कोई बात कर रहा है, रन कोई भाग रहा है, एसेट्रा, ठीक है। एक्शन आर स्टेट, कोई भी एक्शन है, कोई स्टेट है, कोई उसकी कंडीशन या हालत जो है वो बताई जा रही है, तो ये सारे का सारा verb है, ठीक है। अब verb के अंदर कौन से वर्ब्स होते हैं? नॉर्मली मेन verb होता है या तो हमारे पास, ठीक है, मेन verb जो भी मेन यूज़ हो रहा हो। जैसे यहाँ सेंटेंस है, देखें I am going to market, मैं मार्केट जा रहा हूँ, तो यहाँ पे ये जो गोइंग यूज़ हुआ ये क्या है, ये मेन verb है, गोइंग जाना, ठीक हो गया। कहाँ जी, मार्केट जा रहा है एक बंदा, तो उसने बता दिया, तो ये हमारे पास मेन verb हो गया। इसी तरह से हमारे पास या तो हेल्पिंग verb हो सकता है, हेल्पिंग verb जो, जो कि सेंटेंस के अंदर हेल्प कर रहा होता है। जैसे कि इसी के अंदर ही आप देखें I am going to market, तो ये जो एम है इसने क्या किया, मेन verb की हेल्प की, मेन verb के साथ यूज़ हुआ, तो ये हेल्पिंग verb है, ठीक है। Is, am, are, was, were, ये सारे के सारे हेल्पिंग verb के तौर पे यूज़ हो रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास verb की जो कैटेगरीज आती हैं वो है जी ट्रांजिटिव verb और इनट्रांजिटिव verb, ठीक है। ये आपको समझने के हैं, ये जो है आपको समझने के हैं, ट्रांजिटिव क्या है और इनट्रांजिटिव क्या है। अब ट्रांजिटिव सिंपली जो इसका मीनिंग है हम यूज़ करते हैं जी पासिंग ओवर, ठीक है। ट्रांजिटिव मतलब पासिंग ओवर, किसी के, किसी को पास कर रहा हो, ठीक है। ये एक यहाँ पे है, दूसरा यहाँ पे है, तो ये यूँ पास कर रहा है, पासिंग ओवर। और इनट्रांजिटिव मतलब नॉट पासिंग ओवर, जो पास ना कर रहा हो। अब सिंपली पासिंग ओवर मतलब सब्जेक्ट टू एन ऑब्जेक्ट, कि एक सब्जेक्ट जो है वो ऑब्जेक्ट को जब पास कर रहा है तो हम उसे ट्रांजिटिव verb कहेंगे। जैसे कि for example the boy hits the ball, the boy लड़के ने क्या किया जी, हिट्स द बॉल। अब यहाँ पे हिट्स जो है ये क्या चीज़ है, ये verb है, ठीक हो गया। और बॉल क्या है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट है। अब बॉय बॉल ऑब्जेक्ट है तो लड़के ने क्या किया, हिट किया किसको, बॉल को, तो ऑब्जेक्ट को हिट किया कि नहीं। यहाँ पे इसने क्या किया जी, इसने पास कर दिया इसको, पासिंग ओवर। ये बीच में दा आ गया तो एक किस्म का यहाँ से ब्रिज बना के इसने यहाँ जंप लगा दी, तो ये जो पासिंग ओवर हो गया किसकी तरफ, ऑब्जेक्ट की तरफ। सब्जेक्ट ने यानी जो लड़का है उसने क्या किया जी, उसने जो ऑब्जेक्ट है उसकी तरफ पास ओवर किया, तो उसको हमने कहा जी ये ट्रांजिटिव verb है, सिंपल, ठीक है, जो पासिंग ओवर करे, जिसके साथ ऑब्जेक्ट हो, जिसको हम नॉर्मली, अ, सिंपल समझते यूँ ही है कि भाई जिसके साथ ऑब्जेक्ट हो उसको हम कहते हैं ट्रांजिटिव verb, ठीक है, लेकिन बेसिकली वो ये है। दूसरे नंबर पे हमारे पास इनट्रांजिटिव, तो सिंपली फिर हम सिंपली कहेंगे जिसके साथ जो है वो ऑब्जेक्ट ना हो वो इंट्रांजिटिव है, यानी कि जो पास ओवर ना करे, ठीक है।
तो कैसे? द बॉय रन्स स्लोली, लड़का जो है वो आहिस्ता से भाग रहा है। अब रन्स स्लोली का मतलब यहाँ पे पास ओवर नहीं हो रहा, आप देखें कुछ भी बीच में नहीं आ रहा, सिंपली रन्स को ही जो है वो आगे एक्सप्लेन किया जा रहा है, दोनों एक ही चीज़ें हैं, लड़का ही जो है वो आहिस्ता भाग रहा है, जबकि यहाँ पे दो डिफरेंट चीज़ें थी, ठीक है, ऑब्जेक्ट डिफरेंट था। इसी तरह से द बेबी स्लीप्स, जो बच्चा है वो सोया हुआ है, बच्चा सोया हुआ है, बच्चा ही सोया हुआ है, कोई पास ओवर नहीं हो रहा। ज़रा इसको आपने समझना है, ठीक है। तो कोई पास ओवर नहीं हो रहा तो इसका मतलब not passing to the object, यहाँ पे ऑब्जेक्ट की तरफ हो ही नहीं रहा, ऑब्जेक्ट ही कोई नहीं है, ठीक है। तो बात फिर वहीं पे आ जाती है, ऑब्जेक्ट है तो ट्रांजिटिव है, ऑब्जेक्ट नहीं है तो इंट्रांजिटिव है, सिंपल। तो ये क्या चीज़ बता रहा है, ये स्टेट बता रहा है, ये एक्शन बता रहा है इसका कि रन्स स्लोली क्या है, ये एक स्टेट है, ठीक है, यह एक एक्शन है। इसी तरह से बेबी स्लीप्स, ये, ये स्टेट या एक्शन जो है उसकी कंडीशन को बता रहा है। तो आपने यहाँ पे यानी सिंपली इसके अंदर verb के अंदर जो आपने समझना है वो ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव को समझना है, यानी ऑब्जेक्ट जो है उसके साथ और ऑब्जेक्ट के बिना, एक साथ है और एक बिना है। आगे बढ़ते हैं और आगे बात करते हैं जी एडजेक्टिव्स की। नंबर फोर पे हमारे पास जो है वो आता है adjective, और adjective को अगर देखें तो adjective क्या है जी, which shows the quality or या फिर डिस्क्राइब करे a noun, pronoun, place or thing, जो कि क्वालिटी शो करे, ठीक हो गया। अब क्वालिटी किसकी शो करेगा, noun की या फिर pronoun की। Noun की शो कर सकता है, pronoun भी noun की जगह यूज़ होता है तो pronoun की करेगा तब भी adjective है, या फिर किसी चीज़ की या प्लेस की जो है वो क्वालिटी को शो करे या उसको डिस्क्राइब करे। क्वालिटी क्योंकि अलग से फिर एक जो है हमारे पास यहाँ पे adjective की टाइप आ जाएगी, तो इसलिए डिस्क्राइब करे कुछ भी हमें जो है वो अगर इनके बारे में, noun के बारे में बता रहा है, एक्स्ट्रा जो इन्फॉर्मेशन है वो दे रहा है किसी भी noun के बारे में, तो हम क्या कहेंगे कि ये adjective है, इसने हमें इसके बारे में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे दी। अब कैसे, यहाँ पे आप देखें, अब हमारे पास यहाँ पे जो काइंड आती है एडजेक्टिव्स की वो कितनी है जी। सबसे पहले adjective ऑफ क्वालिटी है, तो उसके बाद adjective ऑफ क्वांटिटी है, फिर नंबर्स हैं, फिर डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स हैं और फिर इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव्स हैं। तो सबसे पहले अगर बात करें कि भाई हमने कहा एक्स्ट्रा शो करे कुछ भी, तो adjective ऑफ क्वालिटी की बात करते हैं, जो क्वालिटी बताता है, यानी कि किसी की खासियत बताता है कि कोई कितना ख़ास या उसके अंदर क्या क्वालिटी है। Karachi is a big city, अब बिग मतलब बड़ा, ऐसा ही है। इसने क्या बता दिया कराची के बारे में, Karachi is a city, Karachi एक शहर है, लेकिन Karachi is a big city मतलब बड़ा शहर है। तो सिंपली बड़ा क्या कर रहा है जी, हमें बता रहा है क्वालिटी के बारे में शहर की, इसका मतलब बड़ा एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन दे रहा है हमें, तो ये क्या है, ये adjective है। The boy is lazy, boy क्या है जी, लेजी है, लड़के के बारे में हमें एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन मिली। द बॉय इज़ लेज़ी कि भाई वो लड़का जो है वो बहुत ज़्यादा सुस्त है, ऐसा ही है। तो इस एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, इसी तरह से कहीं पे अगर स्मॉल यूज़ हो रहा है, ब्यूटीफुल हो रहा है, अगली हो रहा है, तो ये सारे के सारे क्या शो कर रहे हैं, क्वालिटी को शो कर रहे हैं, किसी भी चीज़ की अच्छी है या बुरी है, क्वालिटी शो कर रहे हैं।
ओके, दूसरे नंबर पे बात करते हैं जी adjective ऑफ क्वांटिटी। क्वांटिटी मतलब मिकदार जो बताए, मिकदार मतलब दो चार छः आठ दस जैसे मिकदार होती है नॉर्मली कोई भी चीज़ जो मिकदार के लिए यूज़ हो, क्वांटिटी के लिए। जैसे ही हैज़ लिटिल इंटेलिजेंस, इसके पास कुछ जो है वो अकल है। लिटिल मतलब कम, ऐसे ही है ना, लिटिल कम इसके पास। इस कम ने क्या बताया, कम ज़्यादा, कम का अपोजिट क्या है, ज़्यादा, तो इसका मतलब ये मिकदार बता रहा है, क्वांटिटी बता रहा है। इसी तरह से he has lost all his wealth, उसने अपनी सारी की सारी दौलत जो है वो खो दी। ऑल मतलब सारी की सारी, फिर यहाँ पे मिकदार बता रहा है, क्वांटिटी बता रहा है, तो क्वांटिटी बता रहा है इसका मतलब। इसी तरह से इनफ, मच, ये भी जो है वो क्वांटिटी के लिए यूज़ किए जाते हैं, तो ये adjective ऑफ क्वांटिटी है। नंबर थर्ड पे बात करते हैं adjective ऑफ नंबर्स, जिसके अंदर नंबर बता रहा हो। अब यहाँ पे क्वांटिटी में और नंबर्स में आपको ज़रा फ़र्क करना है, ठीक है, कि क्वांटिटी मिकदार है लिटिल, स्मॉल, इनफ की, ठीक है, और यहाँ पे नंबर्स के अंदर जो है ये नंबर्स को शो करेगा। The hand has five fingers, हाथ जो है उसकी पांच उंगलियां होती हैं, ठीक है, यानी नंबर बता दिया। मोस्ट गर्ल्स लाइक लेज, बहुत लड़कियां जो हैं वो लेज़ पसंद करती, सारी लड़कियां खैर लेज़ पसंद करती हैं, ठीक हो गया, लेज़ जो पापड़ हैं उसकी बात हो रही है। तो मोस्ट मतलब ज़्यादातर, ऐसा ही है। तो ये क्या हो गया जी, ये नंबर्स को बताया जा रहा है। इसी तरह मैनी है, फर्स्ट है, ऑल है, तो ये सारे का सारा जो है, यानी कि क्वालिटी और नंबर्स समटाइम्स रिप्लेस होके भी जो है वो यूज़ होते हैं, ठीक है। कोई नंबर होगा तो वो कभी क्वालिटी के अंदर नहीं, क्वांटिटी के अंदर नहीं आ सकता, लेकिन अगर कोई और जो है क्वांटिटी की चीज़ है तो वो नंबर के लिए यूज़ की जा सकती है यहाँ पे। नंबर फोर की बात करते हैं डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स। तो डिमॉन्स्ट्रेटिव मतलब डिमॉन्स्ट्रेट करना, दिखाना, ठीक है, डिमॉन्स्ट्रेट करना, कुछ भी दिखाना, जैसे डेमो देना कि भाई मुझे डेमो दो इस फ़ोन का या इस लैपटॉप का या किसी भी चीज़ का डेमो दे दो, ठीक है, कि भाई तुम कैसे कर रहे हो इसको, तो डेमोस्ट्रेट कर रहे हैं जो एडजेक्टिव्स। कैसे, this glass is bigger than your mouth, क्या जी, अब यहाँ पे कंपैरिजन हो गया दो चीज़ों का, एक साइड पे क्या चीज़ है, एक साइड पे है ग्लास और दूसरी साइड पे है माउथ, यानी कि ये ग्लास जो है तुम्हारे मुंह से बड़ा है, मुंह के और ग्लास के बीच में कंपैरिजन हो रहा है, मवाजना हो रहा है, ठीक हो गया। तो इसका मतलब क्या चीज़ दिखा रही है, दिस ग्लास, ये ग्लास। अब ये जो दिस है ये क्या चीज़ है, ये adjective है और ये डिमॉन्स्ट्रेटिव adjective है। इसी तरह से दैट, दीज, ये जो हैं ये भी जो है सेंटेंस के स्टार्ट में हम यूज़ करके जब हम यूज़ करते हैं, डेमोस्ट्रेट करते हैं, तो वो डिमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव्स हो जाते हैं, यानी कि वो मवाजना करते हैं, बताते हैं। नंबर फाइव पे हमारे पास है जी इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव्स। और इंट्रोगेटिव क्या है, जो कि क्वेश्चन पैदा करें, जिनकी वजह से क्वेश्चन जो है वो सामने आए, तो उनको हम कहते हैं कि भाई इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव्स हैं। हुज पेन इज दिस, ये पेन किसका है, यानी इस पेन का मालिक कौन है, क्वेश्चन पेन आया ना, हुज पेन इज दिस, तो यहाँ क्वेश्चन मार्क आ गया। इसी तरह से अगर व्हाट यूज़ करते हैं या विच यूज़ करते हैं तो ये भी जो है इंट्रोगेटिव एडजेक्टिव्स हैं। तो इस तरह से ये हमारे पास क्या है जी, हमारे पास एडजेक्टिव्स और उसकी टाइप्स हैं या काइंड्स हैं।
आगे बढ़ते हैं एडजेक्टिव्स के अंदर और क्या होता है। एडजेक्टिव्स के अंदर मजीद जो है इसकी डिग्रीज होती हैं एडजेक्टिव्स की, और तीन डिग्रीज हमारे पास नॉर्मली होती हैं एडजेक्टिव्स की, ठीक हो गया। सबसे पहली डिग्री जो होती है उसको हम कहते हैं पॉजिटिव, दूसरी को कंपैरेटिव और तीसरी को सुपरलेटिव। कि भाई किसी भी चीज़ को जब हम एक्सप्लेन करेंगे तो या तो उसको फर्स्ट लेवल के ऊपर एक्सप्लेन करेंगे पॉजिटिव, दूसरी या तो दूसरे लेवल के ऊपर, या उसको थोड़ा ज़्यादा करके या फिर बहुत ज़्यादा करके एक्सप्लेन करेंगे किसी भी चीज़ को। यार ये बहुत खूब, यार ये खूबसूरत है, ऐसे ही है, खूबसूरत हमने एक्सप्लेन कर दिया। सिंपल, यार ये बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है, इसको थोड़ा सा ज़्यादा कर दिया, यार ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब क्वालिटी जो है वो एक्सटेंड होती जा रही है यहाँ पे। तो बिल्कुल इसी तरह जैसे यहाँ पे है बिग, बिगर और बिगेस्ट। बिग क्या है, पॉजिटिव है, कंपैरेटिव बिगर है और सुपरलेटिव बिगेस्ट है। गुड, बेटर, बेस्ट, इसी तरह से मजीद जो है वो बनाते जाए, चले जाएंगे। टॉल, टॉलर, टॉलेस्ट, तो ये इसी तरह से सिलसिला चलता रहेगा। तो ये एडजेक्टिव्स की क्या है, डिग्रीज हैं। आगे बढ़ते हैं नंबर फाइव की तरफ। नंबर फाइव हमारे पास parts of speech के अंदर आता है एडवर्ब्स, ठीक है। एडवर्ब्स क्या हैं जी? It is a word which adds to the meaning of a verb, adjective or some other adverb. कहता है जी adverb वो वर्ड है जो कि मीनिंग दे किसको, verb को या adjective को या किसी और adverb को जो है वो मीनिंग दे, दे सकता है। अब सिंपली अगर आपको समझना है तो सिंपली आप यूँ समझें कि जो adjective है, ठीक है, adjective बताता है क्वालिटी ऑफ noun, नॉर्मली हम यूँ यूज़ करते हैं, ठीक है। और जो adverb है, adverb क्या करता है, adverb क्वालिटी ऑफ verb बताता है, यानी verb जो है उसकी कोई क्वालिटी देखनी होगी तो adverb जो है वो 90% adverb ही उसको एक्सप्लेन करेगा, और adjective जो है वो noun की कोई क्वालिटी देखनी है तो 90% उसको adjective ही एक्सप्लेन करेगा, सिंपल, ठीक है। फिर समझो आगे कंडीशंस आती हैं, जैसे 10% अभी छोड़ा हुआ है यहाँ पे, तो इसका मतलब 10% दोनों में जो कंडीशंस आती हैं, फिर समटाइम्स adjectives adverb, adverbs adjective, इस तरह से फिर वो यूज़ हो जाते हैं। अच्छा, जैसे कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देखें adjective और adverb जो है वो किस तरह से यूज़ हो रहे हैं, तो कहता है जी it is a fast train, it is a fast train, ये एक तेज़ ट्रेन है, ये adjective के तौर पे। यहाँ पे ये जो फास्ट है, ये ट्रेन जो है, ये noun जो हमारे पास आ रहा है इसको शो कर रहा है, तो इसका मतलब यहाँ क्या हो रहा है जी, adjective हो रहा है। फास्ट क्वालिटी के तौर पे यहाँ पे noun की यूज़ किया जा रहा है, और यहाँ पे ही वॉक्स फास्ट, और ये तेज़ भाग रहा है जी। अब यहाँ पे adverb के तौर पे फास्ट ही एक जगह पे जो है adjective और एक जगह पे adverb, लेकिन एक जगह पे पहले आ रहा है, नॉर्मली जो है वो पहले ही आता है जो adjective है, और जो adverb है वो नॉर्मली जो है वो verb के बाद आता है। ये आपने दिमाग में रखना है। आगे बढ़ते हैं, अब हमारे पास जो आता है जी, यानी कितनी काइंड्स की आती हैं, सबसे पहले हमारे पास adverb ऑफ टाइम है, दूसरे नंबर पे adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी है, थर्ड पे adverb ऑफ प्लेस है, फोर्थ पे adverb ऑफ मैनर है और फिफ्थ पे adverb ऑफ डिग्री है या क्वांटिटी है। तो पहले की बात करें adverb ऑफ टाइम की, कि सबसे पहले हमारे पास जो adverb है वो टाइम का है, adverb ऑफ टाइम। अब ये क्या है, जैसे कि for example I have heard this before, मैं ये सुन चुका हूँ पहले भी, यानी कि वो adverb जिसके अंदर क्या बताया जा रहा हो, टाइम जो है वो शो किया जा रहा हो, या हमें टाइम जो है वो सुनने में समझ आ रहा हो कि भाई ये कोई टाइम की बात हो रही है, पहले की बात की, अभी की, कभी की, कोई टाइम की बात हो रही है, ठीक है। तो कहता है मैं ये पहले भी सुन चुका हूँ, बिफोर, पहले मतलब बिफोर यहाँ रिप्रेजेंट कर रहे हैं टाइम को, तो इसका मतलब यहाँ पे जो टाइम है बिफोर, ये क्या चीज़ है, adverb ऑफ टाइम है। सेकंड बेसिक एग्जांपल देखें, ही कम्स हेयर डेली, ये यहाँ रोज़ आता है। अब डेली मतलब रोज़, डेली भी टाइम को ही शो कर रहा है, ठीक है, टाइम पीरियड जिसको हम कहते हैं, तो ये यहाँ पे रोज़ आता है। यहाँ पे आप ये देखें व्हेन, कि जो चीज़ हमें व्हेन का आंसर करे हम उसको क्या कहेंगे, adverb ऑफ टाइम है, कि भाई व्हेन, कब, कब ये आया, ठीक है, किस टाइम ये आया, कब आया, मैं पहले आया, कब आया, रोज़ आया, तो ये कब का आंसर कर रहा है हमें, तो ये क्या है, adverb ऑफ टाइम है जो कब का आंसर करे। Adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी मतलब कोई चीज़ कितनी बार रिपीट हो रही है, नॉर्मली फ्रीक्वेंसी उसको कहते हैं। I have told you twice, मैं दो दफ़ा तुम्हें बता चुका हूँ, ठीक है, ट्वाइस मतलब दो दफ़ा, तो ये फ्रीक्वेंसी इसकी हो गई दो दफ़ा, तो ये क्या हो गया, adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी हो गई। इसी तरह से ही ऑफन मेक मिस्टेक्स, ये अक्सर जो है वो गलतियां करता है। अब यहाँ पे ऑफन जो है बता रहा है अक्सर, ठीक है, तो ऑफन भी क्या बता रहा है, फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी के लिए यूज़ हो रहा है, यानी कि हाउ मैनी टाइम्स, कोई चीज़ कितने टाइम्स जो है, कितनी दफ़ा हो रही है, वो फ्रीक्वेंसी है, तो वो जब शो करेगी तो उसको हम adverb ऑफ फ्रीक्वेंसी कहेंगे, ठीक है। नंबर थर्ड की बात करें adverb ऑफ प्लेस, जगह के बारे में बात हो रही है कि जब भी जगह की बात होगी तो वो adverb ऑफ प्लेस होगा। स्टैंड हेयर, यहाँ खड़े हो जाओ, स्टैंड हेयर, यहाँ खड़े हो जाओ। गो देयर, जाओ वहाँ, ठीक है। कम इन, यहाँ आओ। अब यहाँ पे हेयर, देयर या इन, ये क्या चीज़ें हैं, ये आंसर दे रही हैं हमें वेयर का, कहाँ, किसका आंसर दे रही हैं जी, कहाँ का, यहाँ, वहाँ, ठीक है, इधर उधर, इसका आंसर दे रही हैं, इसका मतलब जगह की बात हो रही है, adverb of place. Number four पे adverb of manner, adverb of manner यानी मैनर कोई भी जो है ना हालत बताए उसकी, कोई मैनर बताए किस तरह से हो रहा है कोई चीज़। This book is well written, किस तरह बुक लिखी गई, बहुत अच्छे से लिखी गई, वेल रिटन, तो वेल रिटन क्या चीज़ है, एक मैनर है कि भाई अच्छे से लिखी गई, तो ये क्या चीज़ है जो वेल है, ये adverb ऑफ मैनर है। इसी तरह से द बॉयज़ फॉट ब्रेवली, यानी जो लड़के हैं बड़ी ही बहादुरी से लड़े, क्या चीज़ बता रही है जी ब्रेवली, कि बहादुरी के साथ लड़े, ये एक मैनर है, तो मैनर है, क्या चीज़ आंसर आ रही है हमारे पास, हाउ, कैसे, कैसे लड़े भाई? बहादुरी से लड़े। बुक कैसी थी? बहुत अच्छी थी। ठीक हो गया। तो ये कैसे या कैसी का आंसर मिला तो adverb ऑफ मैनर हो गया। और नंबर फाइव पे adverb ऑफ डिग्री या क्वांटिटी, कि भाई वो क्या डिग्री है उसकी या क्वांटिटी उसकी जो है वो क्या है। ही इज़ टू केयरलेस, ये बहुत ज़्यादा जो है वो केयरलेस है। टू केयरलेस मतलब बता रहा है बहुत ज़्यादा, डिग्री उसकी बता रहा है, क्वांटिटी के किस लेवल पे है। I am fully prepared, मैं मुकम्मल तौर पे तैयार हूँ। ठीक है जी, फुली प्रिपेयर्ड बता रहा है कि उसकी क्वांटिटी क्या है या उसकी डिग्री क्या है कि वो फुल प्रिपेयर है। ठीक है, फुल तैयार है कि डिग्री बता रहा है भाई कि मैं फुल तैयार हूँ, तो ये adverb ऑफ डिग्री है। तो ये हमारे पास जनरली क्या है जी, फाइव काइंड्स के एडवर्ब्स हैं। अब यहाँ पे क्वेश्चन पैदा होता है कि जब ये सारे के सारे हमें एक ही सेंटेंस के अंदर यूज़ करने हों, सिंगल सेंटेंस के अंदर, ठीक है, तो फिर हम कैसे यूज़ करेंगे सिंगल सेंटेंस के अंदर इनको, और क्या इनका ऑर्डर रहेगा। तो ऑर्डर्स ऑफ adverb क्या होगा, पी एम टी, सिंपली इसको याद रखें, प्लेस मैनर टाइम। नॉर्मली जब भी हमें एक जगह यूज़ करना हो तो हम इसको क्या करेंगे, सबसे पहले adverb ऑफ प्लेस को प्लेस करेंगे, फिर मैनर को और फिर टाइम को। जैसे कि for example, they have lived here happily for a long time. यहाँ पे हेयर का मतलब प्लेस है, ठीक है, हैप्पीली खुशी के साथ किस तरह रह रहे हैं, मैनर बता रहा है, और लॉन्ग टाइम टाइम के बारे में बता रहा है, पी एम टी, ठीक है। तो पी एम टी हम इस तरह से एडवर्ब्स के ऑर्डर्स को यूज़ करेंगे एक ही सेंटेंस के अंदर। Position of adjective and adverb, normally जो है ये एक कन्फ्यूजन बनी रहती है adjective और adverb के ऊपर, इसमें किसी और वीडियो में डिटेल से हम बात करेंगे किन रूल्स के ऊपर, लेकिन सिंपल एक रूल आप समझ लीजिए जो पहले ही बताया कि जो adjective है, ठीक है, adjective हमेशा नाइन्टी परसेंट तक जो है वो पहले आएगा, ठीक है, किससे, noun से पहले आएगा, और जो adverb है वो हमेशा जो है वो बाद में आएगा, किसके, verb के बाद में आएगा। नॉर्मली ऐसा ही होता है, लेकिन फिर जब कहा कि आगे इसकी फिर कंडीशंस आती हैं तो उसमें फिर जो है थोड़ा सा टेक्निकल है। He is a slow worker, ठीक है, यहाँ पे देखें ही वर्क्स स्लोली, अब यहाँ पे स्लो पहले आया, वर्कर बाद में आया, ऐसा ही है। यहाँ पे ये क्या है, adjective है, यहाँ पे ही वर्क्स स्लोली, और वैसे भी हम जानते हैं जब एल वाई जो है नॉर्मली लगता है तो फिर वो क्या है, adverb बनता है। तो यहाँ पे वर्कर पहले आया और स्लोली बाद में, तो ये क्या है, adverb है, यहाँ पे adverb के तौर पे यूज हो रहा है। He is a hard worker, ये एक मेहनती जो है वो बंदा है, काम करने वाला है। वर्कर से पहले हार्ड आ गया तो ये क्या है, adjective है। और यहाँ पे ही वर्क्स हार्ड, ठीक है, यहाँ पे वर्क पहले आया और हार्ड बाद में आया तो ये adverb है। तो इस तरह से ये नॉर्मली यूज़ होता है। तो ये हो गया जी adverb हमारे पास। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जी नंबर सिक्स की, preposition की, कि preposition क्या है। अब preposition देखिए, preposition यानी कि पोजीशन के बारे में बता रहा है, किसी भी हालत के बारे में पहले जो है उसके बारे में बता रहा है हमें। To show the position of a person or thing or related to something, किसी भी चीज़ से मुताल्लिक कोई भी चीज़ है और उसकी जो पोजीशन है, ठीक है, जो जगह है, उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन की जा रही है, जो उसकी हालत है उसके बारे में हमें इन्फॉर्म किया जा रहा है, तो ये क्या है, ये preposition है। जैसे फॉर एग्जांपल क्या चीज़ें हो सकती हैं, in, of, off, at, on, before, after, over, according to, etcetera, ठीक है। तो ये क्या चीज़ हैं जी, ये सारी की सारी हमारे पास प्रेपोजिशंस हैं। अब नॉर्मली जो प्रेपोजिशंस हैं वो हमारे पास तीन तरह की होती हैं, दो तरह की होती हैं, ठीक है। एक क्या है, एक सिंपल preposition है, दूसरा कंपाउंड preposition है, ठीक है। दो तरह की हमारे पास प्रेपोजिशंस होंगी। अब सिंपल मतलब जो सिंपल सिंगल वर्ड preposition है वो सिंगल सिंपल preposition है, और कंपाउंड जो कंपाउंड है एक से ज़्यादा वर्ड जो मिल के बना रही हैं तो वो कंपाउंड preposition है। अब जैसे at, by, for, from, in, of, ये सारी की सारी जितनी भी हैं ये सारी की सारी सिंपल प्रेपोजिशंस हैं जो कि पोजीशन बता रही हैं। फॉर एग्जांपल कैसे यूज़ हो रही हैं, the book is on the table, किताब जो है वो मेज़ के ऊपर है। अब बुक के बारे में हमें पता चल गया कि भाई ये एक बुक है हमारे पास, ठीक है। अब ये बुक कहाँ पे है, बुक टेबल के ऊपर है। ये हमारे पास टेबल है और इसके ऊपर है, तो इसका मतलब ये जो इसकी ऊपर की सरफेस है इसके ऊपर है, तो हमें बताया ऑन द टेबल, ऑन ने बता दिया कि जो बुक है वो टेबल के ऊपर है। इसी तरह से the ball is in the desk, जो बॉल है, ठीक है, ये एक डेस्क है, स्कूल डेस्क मान लें इसे, और इसके अंदर यहाँ पे बॉल है, तो इसका मतलब ये बॉल है अगर, तो बॉल की पोजीशन के बारे में किसने बताया, इन, इन ने बताया कि वो कहाँ पे, इन द डेस्क, डेस्क के अंदर है। तो ये इन क्या है, ये preposition है, और कौन सी, सिंपल preposition है। आगे बढ़ते हैं, कंपाउंड preposition कौन सी हो सकती है, across, above, according to, along with, in place of, in spite. इन्हीं को समटाइम्स जो है वो सेपरेटली भी कहा जाता है कंपाउंड प्रेपोजिशंस को, और समटाइम जो है वो इसी के साथ मिलाया जाता है फ्रेजल preposition, ठीक है जी, यानी कि फ्रेज जो होती है वो भी प्रेपोजिशंस होती है। जैसे कि यहाँ पे देखें अकॉर्डिंग टू, अलॉन्ग विद, ठीक है जी, इन प्लेस ऑफ, ये कंपाउंड भी हैं और फ्रेज के टाइम पे भी समटाइम इसको कह सकते हैं। तो अब ये कैसे यूज़ हो रहा है, इन केस ऑफ नीड, ज़रूरत की शक्ल में कॉल मी, मुझे कॉल करना। इन केस ऑफ, ये पूरे का पूरा एक साथ यूज़ हो गया, ये क्या है जी, कंपाउंड preposition है या फ्रेजल preposition है। इसी तरह से the boy run across the road, जो लड़का है वो कहाँ भाग रहा है जी, रोड की तरफ से, रोड के ऊपर से भाग रहा है, तो इसका मतलब ये हमें लड़के के बारे में बता रहा है। तो ये हमारे पास क्या हो गया जी, प्रेपोजिशंस हो गई, और प्रेपोजिशंस भी यहाँ पे एंड हो गई। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे पास नंबर सेवन पे आता है जी कंजक्शंस, parts of speech के अंदर, ठीक है। कंजक्शंस क्या है, जॉइंटिंग द वर्ड, के जो दो वर्ड्स हैं, एक वर्ड ये है, एक वर्ड ये है, इन दो को जोड़े आपस में किसी रिलेशन के साथ, तो उसको हम क्या कहते हैं, वो conjunction है, ज्वाइन कर रहा है। जैसे रेलवे का जो है वो जंक्शन होता है, जहाँ पे बहुत सी ट्रेन जो है ना इधर उधर आगे पीछे जुड़ रही होती हैं, जहाँ पे एक ही ट्रैक के साथ बहुत से ट्रैक्स जुड़ रहे होते हैं, तो वो जंक्शन होता है। तो यहाँ पे भी ये conjunction है। A conjunction is a word which joins sentences and sometimes words, या तो वो जुमलों को जोड़ता है, यानी कि ये एक सेंटेंस है और ये दूसरा सेंटेंस है, तो इसके बीच में यहाँ पे एक वर्ड यूज़ किया गया बग़ैर फुल स्टॉप के, तो वो क्या हो गया, उसको हमने कहा भाई वो conjunction है, ठीक है। इसी तरह से या फिर वो दो वर्ड्स को भी समटाइम जोड़ सकता है, जैसे यहाँ पे आपको एग्जांपल दी, एक वर्ड यहाँ एक वर्ड यहाँ, तो बीच में जोड़ रहा है। जैसे कि for example and, but, or etcetera, ये जो हैं ये क्या है, कंजक्शंस है हमारे पास। For example she must weep or she will die, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, एक सेंटेंस ये है she must weep, यहाँ पे ख़त्म हो गया, आगे कॉमा है, उसके बाद यहाँ पे दूसरा है she will die, ठीक है। दो बातें एक ही के अंदर हो रही हैं और बीच में इनको जोड़ने के लिए और हो गया, या, या ये है या ये है, तो ये और क्या है, ये conjunction है। अब conjunction के अंदर नॉर्मली हमारे पास टू टाइप्स की कंजक्शंस आती हैं, उसकी क्लासेस, ठीक है, क्लासिफिकेशन देखें, एक कोरिलेटिव कंजक्शंस हैं और दूसरे जो हमारे पास है वो कंपाउंड कंजक्शंस हैं। अब कोरिलेटिव मतलब जो रिलेट करते हैं एक दूसरे के साथ, एक दूसरे के साथ मिल के जो है वो काम करते हैं। तो कोरिलेटिव कंजक्शंस के अंदर जो पेयर्स के अंदर जो है वो जोड़े की शक्ल में काम करते हैं, जैसे neither or, either or, neither or, whether or, ठीक है, ये अलग अलग है, यहाँ पे इनकी स्पेस है। अभी हम यूज़ करेंगे तो आपको ये समझ आ जाएगा कि जब ये यूज़ होगा सेंटेंस के अंदर नाइदर, तो यहाँ पे फिर यहाँ पे और भी यूज़ होगा, अगर आइदर यूज़ होगा तो वो उसके साथ भी नॉर यूज़ हो रहा है। तो इस तरह से ये जो है यानी हमेशा पेयर की शक्ल में, जोड़े की शक्ल में ये यूज़ हो गए। जैसे कि neither take it or leave it, either take it or leave it, ठीक है, या तो इसे ले लो या छोड़ दो। अब यहाँ पे आइदर यूज़ हुआ, टेक it और लीव it, दोनों एक साथ एक ही सेंटेंस के अंदर जो है वो यूज़ हो रहे हैं, ठीक है, तो इसीलिए इनको कोरिलेटिव कंजक्शंस कहा जाता है। अब यहाँ पे दूसरा देखें, I do not care whether you stay or go, मैं ये परवाह नहीं करता कि तुम रुको या जाओ, ठीक है। अब यहाँ पे वेदर भी यूज़ हुआ और और भी यूज़ हुआ, तो इसका मतलब ये पेयर्स की शक्ल में यूज़ हो रहा है, तो इसका मतलब ये कोरिलेटिव कंजक्शंस हैं। सेकंड जो है वो क्या है जी, कंपाउंड कंजक्शंस हैं। कंपाउंड कौन से हैं, कंपाउंड मतलब जो एक से ज़्यादा हैं, मोर देन वन है, ठीक है जी, एक से ज़्यादा हैं। अब जैसे कि in order that, as if, as well as, as soon as, ठीक है, बहुत कॉमन ये यूज़ होते हैं, as well as, as soon as. तो ये क्या है, ये कंपाउंड कंजक्शन है हमारे पास। जैसे Ali as well as Ahmad was present here, Ali और उसके साथ साथ जो है वो अहमद यहाँ पर मौजूद है, तो ये यहाँ पे कंपाउंड जो है वो conjunction यूज़ हो गया। इसी तरह से he took off his shoes as soon as he entered the house, ठीक है, उससे जो है अब यहाँ पे देखिए कि एज सून एज, अब एज सून एज और एज वेल एज जो है ये नॉर्मली हम जो है वो सुनते रहते हैं सेंटेंसेस के अंदर, तो ये क्या है जी, कंपाउंड कंजंक्शंस हैं। इसके बाद जिस टाइम भी, भी आप इनको सुने तो आप फ़ौरन से ये पहचान लें कि भाई ये तो जो है वो कंपाउंड कंजंक्शंस जो है यूज़ हो रहे हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे कंजक्शंस भी ख़त्म हो गए, आगे बढ़ते हैं। और नंबर एट और लास्ट जो है हमारे पास है वो है जी interjection. interjection जानते हैं, बहुत नॉर्मल सिंपल यूज़ है इसका। An interjection is a word which express some sudden feelings or emotions, जो कि अचानक की कोई फीलिंग्स जो पैदा होती हैं, ठीक है, अचानक से कुछ हो गया तो उसकी फीलिंग्स को एक्सप्लेन करने के लिए, ठीक है, उसके लिए क्या यूज़ किया जाता है, जो को एक्सप्रेस करने के लिए interjection यूज़ किया जाता है। जैसे कि हेलो, अलास, हुर्रा, आह, ठीक है, ये कुछ एक्सप्रेशंस हैं। जैसे hello what are you doing, हाँ भाई क्या कर रहे हो तुम, ठीक है। इसी तरह से अलास ही इज़ डेड, ये गम के लिए यूज़ होता है, कोई गम कोई ग्रीफ, इस तरह से जो है ना, तो ये इस तरह से इनका इस्तेमाल हो रहा है। इसी तरह से हुर्रा है, hurrah I pass my exam, मैंने अपने एग्ज़ाम को पास कर लिया, भाई क्या बात है। तो इस तरह से ये जो इंटरजेक्शंस हैं ये यूज़ होते हैं। तो यहाँ पे इसको जो है वो एंड करते हैं। काफ़ी लंबी वीडियो हो चुकी है, एटलीस्ट जो है वो मिनिमम थर्टी एट मिनट्स की ये वीडियो हुई है। तो थर्टी एट मिनट्स मुझे उम्मीद है कि जिसने भी देखा होगा या ये फुल वीडियो देखी होगी तो वो यहाँ से कुछ लेके ही जाएगा, उसको ये थर्टी एट मिनट्स कुछ देंगे, ना कि उसका लॉस करेंगे, ठीक है। तो जो स्टूडेंट्स होते हैं और या जो गोल ओरिएंटेड स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने कुछ तय किया हुआ होता है तो ऑब्वियसली वो टाइम देते हैं, लेकिन जो जो हैं वो बस टाइम पास कर रहे होते हैं स्टडीज़ के साथ, तो फिर बाद में उनके साथ भी टाइम पास होता है, तो वो टाइम नहीं दे पाते। तो यहाँ पे ये है कि एटलीस्ट अगर इस वीडियो को सुना है तो जहाँ से आपको समझ नहीं आया आप वहाँ से दोबारा सुने, इसको रिपीट करें, और जब जब आपको एग्ज़ाम देना हो उससे पहले आप 40 मिनट निकालें और 40 मिनट निकाल के इसको सुन लें, आपके सारे के सारे parts of speech यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे। तो आपको जो है वो छोटी छोटी वीडियोस की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, ठीक हो गया। तो यहाँ पे जो है वो इसको एंड करते हैं।